नमस्ते। सो, कैसे हैं आप सब? तो मिलते हैं आज एक नए लेटर टी के साथ। कभी कभी फ्रेंड्स ऐसा होता है हमारी लाइफ में हमने गोल सेट किए होते हैं और वो जो गोल्स हैं हम उसको अचीव करने के लिए हर एड़ी चोटी का जोर लगा देते हैं और हम उस गोल तक पहुँचने वाले होते हैं। सडनली हमारा हमें कुछ और चीज सूझ जाती है और हम उस गोल को छोड़ के फिर से दूसरी जगह एफर्ट डालने लग जाते हैं। हमें लगता है कि हमारा वो गोल हमारे लिए राइट नहीं था, हमारा जो रास्ता है, हमारी मंजिल कोई और है। और ऐसे ही हम अपने गोल चेंज करते रहते हैं और क्या होता है, काफी टाइम चला जाता है, हम अपने गोल को भी गोल तक भी पहुँच नहीं पाते, गोल्स चेंज करते हैं और फिर हिम्मत हार के बैठ जाते हैं कि मैं तो लाइफ में कुछ कर ही नहीं सकता, मेरे में ही प्रॉब्लम है, मैं ही कैपेबल नहीं हूँ। तो ये बड़े क्वेश्चंस आते हैं। तो आज हम बात करेंगे, आप में कोई भी, आपके गोल्स में कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपने सोचा है तो आपको पूरा हक है उस गोल तक पहुँचने का, बट कुछ चैलेंज होते हैं तो वो लेटर टी बताएगा आपको। My name is Inderjeet and I am a certified graphologist, founder of Holistic Healing Institute. Let's understand हमारा आज का लेटर टी। तो लेटर टी के ऊपर बारे में बात करते हैं। तो लेटर टी में जो ये वाला स्टेम एरिया है, इसको हम स्टेम बोलते हैं, तो ये बताता है हमारे गोल्स। हम जो गोल सेट करते हैं ना, तो ये हमारे गोल को बताता है। और जो ये उसके ऊपर हम क्रॉस बार डालते हैं, हॉरिजॉन्टल क्रॉस बार, तो ये हॉरिजॉन्टल क्रॉस बार क्या बताता है? ये बताता है कि हम जो गोल को सेट कर रहे हैं उसके लिए जो हमारा उत्साह है वो कितना है। कभी-कभी क्या रहता है ना, हम गोल को तो सेट कर लेते हैं, मैंने क्या बोला, हम उसके एंड तक पहुँचने वाले हैं, बट कहीं ना कहीं वो उत्साह कम हो जाता है। गोल आप सेट करते हैं हाई, और कभी-कभी क्या रहता है, उत्साह तो बहुत ही रहता है बट गोल ही नहीं है, समझ में नहीं आ रहा कि लाइफ में क्या करें। तो हम समझते हैं, तो अभी मैं उसको डीप में तो नहीं, आप हम लेटर्स को समझते हैं। अगर आप यहाँ पर मान लीजिए कोई भी आप लेटर टी लिख रहे हैं, तो अगर अभी ये लेटर टी के ऊपर अगर आपने क्रॉस बार यहाँ पे डाला, तो मतलब कि जो भी आपकी handwriting का साइज है, आपकी handwriting के साइज के अकॉर्डिंग अगर आपकी ये स्टेम है, आप स्टेम का जो 25% पे क्रॉस बार डाल रहे हो, तो ये व्यक्तियों के तो गोल ही लो है, इनकी लाइफ के एक्चुअल में लो गोल नहीं बोलूँगी मैं, नो गोल है।
ठीक है, अगर आप, आप ये जो गोल पे आप अपना क्रॉस बार मिडल में डालते हो, मोस्टली हम सभी मिडल में डालते हैं, फिफ्टी परसेंट पे क्रॉस बार डालते हो, तो इट मीन्स कि आपकी लाइफ के गोल्स क्या है, एवरेज। ये वो लोग हैं, आप इनको बताओ आपकी लाइफ कैसे चल रही है, हाँ परमात्मा का दिया सब अच्छा है, अच्छा पति है, दो प्यारे बच्चे हैं, एक घर है, सिर पे छत है, और क्या चाहिए जीने को, तो ये इनकी लाइफ है। ठीक है, ये गोल है, मतलब गोल ही इतने हैं। अरे हम दुनिया में आए हैं, कुछ तो करना है अलग, तो फिफ्टी परसेंट गोल है इनके। यस, यहाँ पर अभी क्रॉस बार अगर आप अपना, अपनी handwriting के साइज के अकॉर्डिंग, आपके टी के अकॉर्डिंग अगर क्रॉस बार आप ऊपर डाले तो यहाँ पर मतलब fifty five percent, seventy five percent से अबव चले गए यहाँ, तो देन इस व्यक्ति के गोल बहुत हाई हैं। तो ये वो व्यक्ति है, यस मुझे दुनिया में बहुत कुछ करना है, मुझे तो लाइफ में कुछ करके दिखाना है, उनके गोल ऊंचे हैं, वो सोचते ऊंचे हैं। बट ऐसा क्या हो जाता है कि उनके गोल पूरे नहीं हो पाते। तो यस, ये, ये तो आपका गोल हाई को बताता है। ठीक है, अब हाई गोल की बात करते हैं, मगर अभी हमने ये स्टेम की बात की, अभी हम क्रॉस बार की बात करेंगे। ठीक है, बट ऐसा क्या होता है, कई बार किसी व्यक्ति के गोल बहुत कम रहते हैं या एवरेज रहते हैं, बट वो हमेशा उत्साहित रहता है और उसको जो मांगो वो पूरा करता है। क्योंकि मान लो कि हम लो गोल की बात नहीं करेंगे, मिडल वाले की बात करेंगे, ये फिफ्टी परसेंट वाले की। मान लो कोई व्यक्ति का स्टेम बड़ा है बट वो क्रॉस बार मतलब थोड़ा लंबा लिख रहा है, उसका क्रॉस बार क्या है, बहुत ज्यादा लॉन्ग है, तो वो एवरेज लाइफ में भी बहुत सारा उत्साहित रहेगा, उसका विल पावर इतना रहेगा, उसमें उत्साह बना रहेगा कि मुझे ये करना है, ये करना है, और उत्साह बनना रहना बहुत जरूरी है। तो वो जो सोचेगा वो पालेगा। और वो क्या सोचेगा, मैं अच्छे बच्चों को पढ़ा लूं, पति को अच्छा खाना बना के खिला दूं, या पति सोचेगा मेरी फैमिली खुश रहे उनको घुमा लाऊं। उसकी लाइफ के यही गोल रहेंगे, कुछ ज्यादा बड़े नहीं रहेंगे, या थोड़ी बहुत ही लोगों की हेल्प कर दूं, और वो उसमें उत्साहित भी रहेगा और वो पूरा भी कर लेगा। ठीक है, तो थोड़ा लंबा किया इसीलिए। लेकिन कुछ लोग एवरेज पे भी रोते हैं थोड़ा कि हाँ ठीक है, हैप्पी हैं, तो वो उनके उत्साह में कमी, तो क्रॉस बार आपके इंथ्यूजिज्म को बताता है। ठीक है, मगर यही अगर आप टी का क्रॉस बार ऊपर जहाँ पे हाई गोल है और वहां पे थोड़ा लंबा डाल देंगे, तो अभी आप देखना कि ये वो व्यक्ति जो कि लाइफ के गोल्स तो ऊंचे रखे हैं, बट कहीं ना कहीं आप उसमें लैक करते हो। चेक योर क्रॉस बार, कहीं आपका जो क्रॉस बार है आप बहुत छोटा सा तो नहीं डाल रहे, तो आपके गोल तो ऊंचे हैं बट आपका उत्साह में कमी है, तभी तो आप एंड में जाके चीज को छोड़ देते हो और वो चीज आपके हाथ से निकल जाती है।
जैसे कि मैं एक एग्जांपल देती हूँ आपको। कभी कभी क्या होता है ना, सर्दियों के दिनों में हम स्कूटर स्टार्ट करने लगते हैं तो उसको किक मारते हैं। तो एक व्यक्ति उस स्कूटर को किक मार बार बार मार रहा है बार बार मार रहा है, अब स्कूटर स्टार्ट नहीं हो रहा, तो दूसरा आ रहा है, वो एक ही बारी में मारता है, वो कहता भाई मैंने तो हाथ खड़े कर दिए, अभी तो नहीं है। लेकिन अब एक और किक, लास्ट किक मारता तो स्कूटर स्टार्ट हो जाना था और उसका ही नाम लगना था, बट अभी दूसरे वाले ने बोला देखो मैंने एक ही में कर दी। तो ये समझे आप। तो ये जो आप उत्साह छोड़ देते हो तो प्लीज चेक योर टी का जो है क्रॉस बार। आपका टी का क्रॉस बार ऊपर होगा मगर लंबा नहीं होगा, तो आप में ये चैलेंज होगा, तो क्रॉस बार को थोड़ा सा लंबा कर दीजिए, ठीक है, तो आप इन चैलेंजेस पे फतेह पा सकते हैं, ठीक है। ये हमने बात की टी के स्टेम की और टी के क्रॉस बार की। इसी तरह अभी ये क्रॉस बार कितना लंबा होना चाहिए, तो मैं आपको बता देती हूँ, जितना भी आप टी लिख रहे हैं ना, उसका जो 50% से थोड़ा सा ज्यादा क्रॉस बार लंबा डालेंगे तो आप में उत्साह बना रहेगा। बट अभी ये हमें समझना है कि और भी बहुत तरह के टी होते हैं, ठीक है, तो उसको भी अगर आप अंडरस्टैंड करना चाहते हैं तो आप हमारे Holistic Healing Institute के साथ जुड़िए, ठीक है। तो मिलते हैं अब हम अगली वीडियो में। अगर आपको हमारा वीडियोस पसंद आ रहा है तो प्लीज लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिए। तो प्लीज आप एक नॉलेज तो मैं आपसे शेयर कर रही हूँ, तो लाइक ज़रूर कीजिए, सब्सक्राइब जरूर कीजिए अगर आपको पसंद आ रहा है। वीडियो बनाने में बहुत मेहनत जाती है। Thank you so much, God bless you.